Good morning everyone. आज हम लोग फिर टॉपिक को, ह्यूमन रिप्रोडक्शन वाले टॉपिक को आगे प्रोसीड करने जा रहे हैं। आज तक हम लोग पढ़ चुके थे कि इसका इंट्रोडक्शन पढ़ लिए थे, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ लिए थे, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का कुछ आ, मतलब फ्लो चार्ट में पढ़ लिए थे और उसको उसी को कंटिन्यू करते हुए हम लोग स्पर्म को भी पढ़ लिए थे और आज उसी को कंटिन्यू करते हुए देखेंगे कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या क्या चीज़ हमको देखने को मिलता है। चलिए उसको एक एक बार हम लोग उसको आज हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो पहला आज का टॉपिक हम लोग हम लोग के सामने है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। क्या दिया हुआ है, एक सेकेंड। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम मतलब इससे पहले हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में पढ़ लिए थे, ठीक है। इसे एक फ्लो चार्ट के थ्रू हम लोग पढ़ लिए थे, अच्छे से इसको पढ़ लिए थे। फिर हम लोग उसमें देख लिए थे क्या स्पर्म का क्या वर्क होता है, फिर बाकी जो भी एसेसरी ग्लैंड्स होते हैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, टेस्टिस का क्या वर्क होता है, स्पर्म कहाँ बनता है, ये सारा चीज़ हम लोग प्रोसेस हम लोग पढ़ चुके थे, ठीक है। तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। अगर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात की जाए तो ये इसमें से हम लोग पहला जो पढ़ने वाले हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग? Primary sex organ. I hope इससे पहले जो फर्स्ट वीडियो था, इस लेसन का जो फर्स्ट वीडियो था, उसमें फ्लो चार्ट में हम लोग इंडिकेट करके इसको भी हम लोग अच्छे से समझ चुके थे, ठीक है। उसी को आगे हम लोग प्रोसीड कर रहे हैं। प्राइमरी सेक्स ऑर्गन में सबसे पहले आता है ओवरी। क्या आता है? ओवरी, जो कि फीमेल में क्या होता है, दो पेयर का पाया जाता है, मतलब पेयर में पाया जाता है, मतलब दो इन नंबर का होता है। बात को समझिए, ओवरी क्या होता है, दो नंबर में होता है, ठीक है, मतलब दो एक पेयर में फॉर्म में दिखेगा। और इसका अगर शेप की बात की जाए, शेप क्या होता है, एलमोंड शेप का होता है, मतलब जो एक बादाम नहीं आता है, काठ बादाम वाला, ठीक है, उसके शेप के जैसे होता है, ठीक, कुछ ऐसे होता है, ऐसे फॉर्म में, ठीक है। तो ये क्या है, ओवरी का शेप है। क्या ये ओवरी का शेप है। अब ये होता कहाँ है, प्रेजेंट कहाँ हुआ रहता है, तो ये it is placed in the lower abdomen of the both side. मतलब कहाँ प्रेजेंट है, ये लोअर एब्डोमेन में प्रेजेंट है। कहाँ प्रेजेंट है, लोअर एब्डोमेन में प्रेजेंट है। क्या चीज, ओवरी, फीमेल की ओवरी कहाँ प्रेजेंट है, तो बताएंगे the lower abdomen of the both side. अब इसकी साइज की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, इसकी साइज की बात करें तो हमको इस साइज को एकदम अच्छे से याद करके रखना है, जो कि एग्जाम में बार बार पूछा जाता है कि इसका साइज कितना होता है, जो कि फीमेल ओवरी है उसका साइज हमको क्या होता है। साइज बताएंगे टू टू फोर सेंटीमीटर का होता है। कितना होता है, टू टू फोर सेंटीमीटर का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब एक बात आती है कि क्या चीज से कवर्ड हुआ रहता है, ठीक। तो ovary is covered with the thin epithelium. किससे कवर्ड हुआ रहता है, थीन एपिथेलियम, एक लेयर होता है जिससे वो क्या होता है, ओवरी कवर हुआ रहता है, ठीक। अब इस ओवरी में होता क्या है, काम क्या होगा, the formation of ova and also secrete some hormones. मतलब अगर कोई फीमेल का ओवरी है तो उसमें क्या सिक्रीट होगा, हार्मोन सिक्रीट होंगे और साथ ही साथ ओवा का फॉर्मेशन होगा, ठीक है। तो इस स्लाइड में हम लोग ये देखे हैं कि ओवरी का आ, कितने नंबर में पाए जाते हैं, ठीक है, किस शेप के होता है, ये शेप इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से इसको नोट कर लीजिएगा, जो कि एलमोंड शेप के होते हैं, ठीक है। अभी इसका पोजीशन कहाँ होता है, कहाँ ये सिचुएटेड होता है, तो बताएंगे it is situated in below in the lower abdomen of the both side, ठीक। फिर हम लोग बात किए इसके साइज कितना है, तो साइज हम बताएंगे सर कि ये टू टू फोर सेंटीमीटर के साइज में होते हैं और इससे किससे कवर हुआ रहता है, तो ओवरी जो होता है वो थिन एपिथेलियम लेयर से ये कवर हुआ रहता है। और इसमें होता क्या है, तो इसमें ओवा का फॉर्मेशन होता है और साथ ही साथ क्या होता है, सम हार्मोन का सिक्रीशन होता है। यहां तक बात क्लियर हो गई, ठीक है। अब इस ओवरी का एक स्ट्रक्चर देखें, एक ओवरी का स्ट्रक्चर देखें तो कुछ फीमेल जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है, जिसका अभी हम लोग ओवरी की बात की है, ये ओवरी यहाँ पे सिचुएटेड है, ठीक है। इस फिगर के थ्रू हम अच्छे से समझेंगे कि जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसमें कौन कौन से पार्ट्स आते हैं, ठीक है, उसके क्या क्या फंक्शन होते हैं, और एक एक छोटे से डायग्राम के थ्रू इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि अगर ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ठीक है, तो सबसे पहले हमको दिखता है यूटेनरी फंडस, जो कि एक तरह का वॉर्म फूला वाला स्ट्रक्चर दिखता है, ठीक है। इसके नीचे एक होता है कैविटी लाइक स्ट्रक्चर, मतलब खाली स्पेस दिखता है। बायो बायो में कोई भी ऑर्गन के बीच में जो भी स्पेस दिखता है ना, उसको हम लोग कैविटी के नाम से जानते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं ना, अगर हम लोग ब्रीदिंग पढ़ते हैं तो वहाँ पे एक वर्ड टर्म आता है नेजल, नोज वाला, जब पढ़ते हैं हम लोग नेजल वाला, तो वहाँ पे एक खाली खाली स्पेस दिख रहा है नोज में, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं नेजल कैविटी। मतलब खाली स्पेस जहां भी दिखे उसको हम लोग कैविटी के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं उसको? कैविटी कहते हैं। तो इसी तरह सेम लाइक यहाँ पे भी देखिए क्या एक खाली स्पेस दिख रहा है, खाली स्पेस दिख रहा है ना, इसको हम लोग बोलते हैं यूटेरल कैविटी के नाम से जानते हैं, ठीक। अब देखिए ये अभी हमने पिछले स्लाइड में पढ़े थे क्या कि ओवरी टू पेयर में होता है और बोथ साइड प्रेजेंट होता है, और क्या होता है ये ये लोअर एब्डोमेन में पाया जाता है, यानी कि ओवरी की बात की जा रही है। ये ओवरी से कनेक्टेड हुआ रहता है फेलोपियन ट्यूब। क्या कनेक्ट हुआ रहता है? फेलोपियन ट्यूब कनेक्ट हुआ रहता है। अब फेलोपियन ट्यूब के तीन पार्ट्स होते हैं, सबसे पहले होता है इस्थमस, फिर आता है एम्प्यूला, फिर आता है इनफंडिबुलम, ठीक है। इस्थमस का क्या काम होता है, तो कुछ टर्म कुछ, कुछ मतलब ये माना गया है कि ओवरी में ओवा का फॉर्मेशन हुआ, एग का फॉर्मेशन हुआ, और इसको कैच कौन करता है, उसको पकड़ पकड़ता कौन है, तो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं फिम्ब्रिया के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको? फिम्ब्रिया के नाम से जानते हैं। ये फिम्ब्रिया क्या करता है, ओवरी से में जो भी ओवा का फॉर्मेशन हुआ या एग का फॉर्मेशन हुआ, ये इसको कैच करता है, और इनफंडिबुलम के थ्रू ये कहाँ मूव कर देता है in in place of isthmus में मूव कर देता है, ठीक है। और यहीं पे मेल गैमिट जो था, मेल गैमिट क्या था बताइए जल्दी सोच के, मेल गैमिट क्या था, स्पर्म। ये स्पर्म भी इसी सेल्विक्स के थ्रू यहाँ पे आया पहुंचा रहता है, ठीक है, यहाँ पे स्पर्म भी पहुंचा रहता है। और ये ओवा में क्या होता है, एग का फॉर्मेशन हुआ, ये एग यहाँ से चल के यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब इन दोनों के यहाँ पे क्या होता है, फ्यूजन होता है। क्या होता है, फ्यूजन होता है। तो एक तरह से हम लोग कह सकते हैं कि इस्थमस और एम्प्यूला का जो जंक्शन होता है, मतलब इस्थमस और एम्प्यूला का जो जंक्शन होता है वहां पे क्या होता है, फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होना है। यहाँ पे एक लाइन लिख दें हम क्या, यहाँ पे हम लिख सकते हैं क्या चीज, fusion take place at the junction of isthmus ampulla. ये एग्जाम में पूछता है कि आ, जो भी फ्यूजन होना वो किस पार्ट्स में होता है, तो ये तो हमको पता है कि फेलोपियन ट्यूब में फ्यूजन का प्रोसेस होगा यहाँ, ठीक है, मतलब मेल गैमिट और फीमेल गैमिट आपस में फ्यूज करेंगे, लेकिन फेलोपियन ट्यूब के किस पार्ट्स में जाके फ्यूज करेंगे, तो एक जंक्शन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं इस्थमस और एम्प्यूलर जंक्शन, कुछ यहाँ पे एक एरिया होता है, ठीक है। ये एरिया में क्या होता है, मेल गैमिट और फीमेल गैमिट आपस में आके फ्यूज करते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई थी फेलोपियन ट्यूब की। किसकी बात हो गई थी, फेलोपियन ट्यूब की बात हो गई थी कि मेनली इसमें क्या देखने को मिलता है, फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, या फिर कह दे कि मेल गैमिट और फीमेल गैमिट का क्या होता है, फ्यूजन होता है, ठीक है। अब जब हम इसके नीचे वाला स्ट्रक्चर में देखते हैं तो ये क्या कुछ लेयर, जो रेड कलर का ये दिख रहा है, ये देखिए रेड कलर का दिख रहा है, दिख रहा है ना, ये तीन लेयर का कुछ बने होते हैं। मतलब जो यूथेरस होता है इसमें क्या होता है, तीन लेयर पाया जाता है। सबसे पहले सबसे पहले जो मतलब सबसे अंदर वाला लेयर होता है उसको बोलता है एंडोमेट्रियम, फिर होता है माइकोमेट्रियम, फिर होता है पेरीमेट्रियम, ठीक है। जब फीमेल में मेंस्ट्रुएशन साइकिल चलता है, ठीक है, तो उस समय क्या होता है, ये जो भी इनर साइड वाला लेयर होता है, देखिए फर्स्ट लेयर जो भी इनर साइड का जो लेयर दिख रहा है एंडोमेट्रियम, यही क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है और ब्लड के साथ टिश्यू मिक्स होकर ये क्या होता है, बॉडी से बाहर रिलीज होता है, जिसको हम लोग मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। तो अभी हम उसको बारे में डिस्कस करेंगे कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल में होता क्या है, किसका ब्रेकडाउन होता है, किस टिश्यू का ब्रेकडाउन होता है, ठीक है। तो बताएंगे क्या कि जो भी एंडोमेट्रियम होता है इसका क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है, ठीक है। ये ब्रेकडाउन होके बॉडी से बाहर निकल जाते हैं, टिश्यू इसमें रहते हैं, कुछ हद तक ब्लड भी रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज था। अगर ये इसमें देखते हैं सर्विक्स होता है, इसमें हमको देखने को मिलता है, फिर इसके नीचे आएंगे तो हमको क्या सर्वाइकल कैनाल दिखने को मिलता है, फिर हमको एक और एक और पोर्ट दिखने दिखता है जिसको हम लोग क्या होता है, वेजाइना के नाम से जानते हैं।
ठीक है, तो ये एक स्ट्रक्चर था किसका, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का। किसका स्ट्रक्चर था, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का स्ट्रक्चर था, जिसमें से हम लोग देखें क्या सबसे पहले यूटेराइन कैविटी दिखने को मिला है, ठीक है, और इधर हम लोग दो साइड में क्या दिखने को मिल रहा था, फेलोपियन ट्यूब। ये भी फेलोपियन ट्यूब ही है। फेलोपियन ट्यूब में तीन पार्ट्स देखने को मिले हैं, कौन कौन से, सबसे पहले इस्थमस दिख रहा है, एम्प्यूला दिख रहा है, फिर इन्फंडमल दिख रहा है, ठीक है। इस्थमस में क्या होता है, यानी कि मेल गैमिट यहाँ से इंटर किया है, यहाँ से मेल गैमिट इंटर किया है और इंटर करने के बाद क्या होता है, यहाँ पे आके ये रुक गया रहता है, ठीक। अब जो भी ओवा में जो ओवरी में जो भी ओवा फॉर्मेशन हुआ वो आ, वो क्या होता है, फेम्ब्रिया के थ्रू कैच आउट होता है और यहाँ तक आके पहुंचता है और यहाँ पे आके क्या होता है, फ्यूजन हो जाता है। किस जंक्शन पे होता है, इस्थमस एम्प्यूलर जंक्शन में आके ये क्या होता है, दोनों गैमिट्स आपस में फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो ये बात थी किसकी, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की। फिर आती है बात एसेसरी ग्लैंड। किसकी बात आ रही है, एसेसरी ग्लैंड की, ठीक है। हमको फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में दो एसेसरी ग्लैंड देखने को मिल रहे हैं, कौन कौन से, सबसे पहले मैमरी ग्लैंड, ठीक है, और दूसरा वेस्टिबुलर ग्लैंड को देखने को मिल रहा है। कौन कौन सा, मैमरी ग्लैंड और वेस्टिबुलर ग्लैंड देखने को मिल रहा है। मैमरी ग्लैंड में क्या होता है, एक मॉडिफाइड स्वीट ग्लैंड होता है, मतलब वहां से मिल्क का सिक्रीशन होता है। क्या होता है, मिल्क का सिक्रीशन होता है, और इस मिल्क को सिक्रीशन करने के लिए कुछ हार्मोन की जरूरत पड़ती है, ठीक है, जिसमें से पहला हार्मोन होता है एस्ट्रोजन, फिर होता है प्रोजेस्ट्रॉन, फिर होता है प्रोलैक्टिन, फिर होता है ऑक्सीटोसिन। तो ये चार हार्मोन होते हैं जो कि मिल्क के फॉर्मेशन करने के लिए या फिर मैमरी ग्लैंड को फॉर्मेशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल रखते हैं। सबसे पहले हम बात कर लें एस्ट्रोजन की बात कर लें तो ये क्या होता है, इसमें फैट, इस हार्मोन के थ्रू क्या होता है, फैट का फॉर्मेशन होता है और साथ ही साथ डिपोजिशन भी होता है, और डिपोजिशन होने के बाद एनलार्जमेंट ऑफ ब्रेस्ट हो जाता है, यानी कि जो भी ब्रेस्ट है, ठीक है, फीमेल का जो भी ब्रेस्ट है यानी कि मैमरी ग्लैंड है, उसमें क्या होता है, फैट का डिपोजिशन होता है, ठीक है। फैट का डिपोजिशन होने के बाद ये क्या होगा, एनलार्ज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एनलार्ज हो जाएगा। ये किस हार्मोन के थ्रू हो रहा है, तो बताएंगे क्या, एस्ट्रोजन के थ्रू हो रहा है। किसके थ्रू हो रहा है, एस्ट्रोजन के थ्रू हो रहा है। मतलब क्या, एस्ट्रोजन क्या रिस्पॉन्सिबल करता है, फैट को डिपोजिशन कराने में, और साथ ही साथ क्या करता है, ब्रेस्ट का एनलार्जमेंट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल रखता है। फिर दूसरी हार्मोन की अगर बात की जाए तो दूसरा हार्मोन होता है प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोजेस्ट्रॉन का क्या काम होता है, डेवलपमेंट ऑफ मैमरी लोब्स, यानी कि जो भी मैमरी ग्लैंड है, यानी कि ब्रेस्ट, उसमें लोब्स पड़े होते हैं, ठीक है, उसमें लोब्स बने रहते हैं, वो किसके थ्रू डेवलप होता है, तो बताएंगे किस हार्मोन के थ्रू डेवलप होता है, तो बताएंगे प्रोजेस्ट्रॉन एक हार्मोन होता है, वो क्या करता है, मेमोरी लोब्स के डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल रखता है। फिर बात आती है प्रो, प्रोलैक्टिन की। प्रोलैक्टिन में क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन करता है। ये हार्मोन क्या करेगा, मिल्क का प्रोडक्शन करेगा, ठीक है। तो किस हार्मोन के थ्रू हो रहा है मिल्क का प्रोडक्शन, तो बताएंगे क्या, प्रोलैक्टिन। क्या बताएंगे, प्रोलैक्टिन बताएंगे। फिर बात आती है ऑक्सीटोसिन की, तो यानी कि मिल्क का सिक्रीशन कराना, ठीक है, जो फीटस होता है या बेबी होता है जो मिल्क को सक करता है, मतलब ज्यादा बॉडी से बाहर निकलना है मिल्क मेमली लोब्स के थ्रू, तो वो किसके लिए, कौन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है, ऑक्सीटोसिन, ठीक है। ये स्लाइड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट ऑफ जितना इंपॉर्टेंट कह लीजिए उतना ही कम है, ठीक है। ये स्लाइड किस लिए इंपॉर्टेंट है, किस, क्योंकि इसमें क्या हम लोग बात किया, हार्मोन्स की बात की, कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं, हार्मोन्स की बात कर रहे हैं, जिसमें से पहला हार्मोन्स हम लोग बात किए हैं कि एस्ट्रोजन। एस्ट्रोजन का काम क्या होता है कि फैट डिपोजिशन कराता है और ब्रेस्ट का एनलार्जमेंट कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल रखता है। तो अगर एग्जाम में पूछ ले कि किस हार्मोन के थ्रू मैमरी ग्लैंड में फैट का डिपोजिशन होता है, तो बताएंगे क्या, एस्ट्रोजन। क्या बताएंगे, एस्ट्रोजन बताएंगे। अगर एग्जाम में पूछ लिया कि मिल्क का प्रोडक्शन किस हार्मोन के थ्रू होता है, तो बताएंगे क्या, प्रोलैक्टिन के थ्रू। किसके थ्रू होता है, प्रोलैक्टिन के थ्रू होता है। अगर एग्जाम में पूछ लिया कि आप लोग से कि मैमरी लोब्स का डेवलपमेंट किस हार्मोन के थ्रू होता है, तो बताएंगे क्या, प्रोजेस्ट्रॉन। ये बात आपको भूलेगी नहीं, भूलनी चाहिए, ठीक है। I hope यहां तक आपको अच्छे से रिवाइज हो गया होगा किस हार्मोन को क्या क्या काम है, ठीक है, और मैमरी ग्लैंड को डेवलपमेंट करने के लिए क्या क्या रिस्पॉन्सिबल रखता है। तो ये बात थी एसेसरी ग्लैंड की, ठीक है, इसमें और कुछ ज्यादा हमको देखना नहीं था। फिर अगर हम बात वही मैमरी ग्लैंड को आगे हम कंट्रीब्यूट करते हैं, प्रोसीड कराते हैं, तो हमको देखने को मिलता है मेमोरी लोब्स। क्या देखने को मिलेगा, मेमोरी लोब्स। आप लोग एनसीईआरटी अपना खोलिए, वहां पे देखिए मेमोरी लोब्स का डायग्राम बनाया होगा, एक ब्रेस्ट का डायग्राम बनाया होगा, ब्रेस्ट का, उसमें क्या होगा, छोटे छोटे लोब्स बने होंगे, छोटे छोटे लोब्स बने होंगे, जैसे कुछ ऐसा, ठीक है, ऐसा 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 स्ट्रक्चर दिखा होगा, ऐसा ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिख रहा होगा। ये क्या होते हैं, लोब्स होते हैं। क्या होते हैं ये, लोब्स होते हैं, ठीक है, ये लोब्स होते हैं। अगर एक जो ब्रेस्ट होता है, मेमली जो ग्लैंड है, उसमें लोब्स की संख्या देखी जाए, अगर एग्जाम में पूछे कि लोब्स की नंबर कितनी होती है, कितना होता है, तो बताएंगे ट्वेंटी टू फिफ्टी टू ट्वेंटी, मतलब पंद्रह से बीस लोब्स मेमली ग्लैंड में या फिर ब्रेस्ट, एक ब्रेस्ट में पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं, पंद्रह से बीस, ठीक है। ये अब ये मेमली लोब्स कहाँ, अगर एग्जाम में पूछ लिया पाथवे, ठीक है, नॉर्मल पाथवे पूछ लिया कि जो भी मिल्क का सिक्रीशन होना है या मिल्क का प्रोडक्शन होना है और बाहर बॉडी तक सिक्रीशन होता है, किस पाथवे के थ्रू ये बॉडी से बाहर रिलीज होगा, ठीक है। तो इसमें हम बताएंगे क्या, सबसे पहले मेमोरी लोब्स में इसका प्रोडक्शन होता है जो कि पंद्रह से बीस नंबर का होता है, ठीक है। फिर ये मिल्क कहाँ जाता है, मेमोरी एल्वुलस में आ जाता है, जिसमें क्या होता है, secrete and store the milk. इसमें क्या होता है, मिल्क का स्टोरेज और सिक्रीशन होता है, ठीक है। और ये ओपन होता है मेमोरी ट्यूब्यूल्स में। किसमें ओपन होता है, मेमोरी ट्यूब्यूल्स में ओपन होता है। और ओपन होने के बाद ये कहाँ चल जाता है, मेमोरी डक्ट में आता है। मेमोरी डक्ट में आने के बाद क्या होता है, मेमोरी एम्प्यूला में आता है। मेमोरी एम्प्यूला आने के बाद ये क्या होता है, ये क्या होता है, एक्टिफाइड डक्ट तक आता है, यानी कि मिल्क का बॉडी से बाहर सिक्रीट हो जाता है, ठीक है। ये था पाथवे। क्या था ये पाथवे था। सबसे पहले मेमोरी लॉब याद करके रखें, फिर बताएंगे क्या मेमोरी एल्वोलाई, फिर मेमोरी ट्यूब्यूल्स, मेमोरी डक्ट, फिर ये क्या होता है मेमोरी एम्प्यूला से क्या होता है बाहर बॉडी जो भी बेबी होता है वो क्या होता है सक आउट कर लेता है। तो ये बात थी मेमोरी ग्लैंड की, ठीक है। अगर फिर हम लोग ऊजेनेसिस की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, ऊजेनेसिस की बात करते हैं, तो ये कब होता है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट पे ऊजेनेसिस देखने को मिलता है। कब देखने को मिलेगा, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट से ही क्या होता है, ऊजेनेसिस होना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि फीमेल जो भी मदर सेल्स होते हैं, ऊगोनिया जिसको कहते हैं। एग्जाम में पूछ लिया कि फीमेल मदर सेल मतलब क्या, ऊगोनिया, क्या बताएंगे, ऊगोनिया, ठीक है। इसमें क्या होता है, प्राइमरी oocyte होता है, बर्थ के बाद ये प्यूबर्टी होता है, उसके बाद फिर ये क्या होता है, एक्टिवेट हो जाता है, जो कि बॉडी के बाद, ठीक है। ये क्या था, एक ओवम का स्ट्रक्चर है। मतलब अगर हम बात करें एग है या ओवा है, कहाँ फॉर्मेशन हो रहा है, ओवरी में हो रहा है। कहाँ फॉर्मेशन हो रहा है, ओवरी के अंदर ये फॉर्मेशन हो रहा है। आई हम सिंग मतलब एक मंथ में क्या होता है, एक ओवा का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। एक मंथ में एक ओवा का फॉर्मेशन होता है, या फिर कह दें कि एक एग का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। उस जो एग है या ओवा है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखता है, ठीक है। इसका जो आउटर लेयर होता है, इसके कुछ लेयर से मिलकर बने होते हैं। इसका जो आउटर लेयर होता है उसको हम लोग बोलते हैं जोना पेड्यूसिला। क्या बोलते हैं इसको, जोना पेड्यूसिला। अब ये देखिए इस एग के बाहर कुछ कुछ छोटे छोटे सेल दिख रहे हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं cell of the corona radiata. क्या बोलते हैं इसको, cell of the corona radiata के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये क्या, इसके अंदर क्या होता है, एग प्रेजेंट होता है। क्या होता है, एग प्रेजेंट होता है। और उस एग को भी एक, एक लेयर क्या किया रहता है, कवर किया रहता है, जिसको हम लोग जोना पेड्यूसिला के नाम से जानते हैं, जो कि एकदम टफेस्ट लेयर माना जाता है, ठीक है। ये क्या होता है, टफेस्ट लेयर माना जाता है। और इसी लेयर को पेनिट्रेट करके जो स्पर्म सबसे पहले, मतलब एग के पास जो स्पर्म सबसे पहले पहुंचता है वो क्या करता है, इसको पेनिट्रेट करता है और यहां से क्या करता है, इंटर करता है, ठीक है। अब देखिए ये एग और जोना पेड्यूसिला के बीच में क्या होता है, एक स्पेस, खाली स्पेस पाया जाता है। क्या पाया जा रहा है, खाली स्पेस पाया जाता है, जिसको हम लोग पेरीविटलाइन स्पेस के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको, पेरीविटलाइन स्पेस के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इस स्लाइड में आपको यह ध्यान रखना है कि जो भी एग है उसका आउटर लेयर क्या होता है, तो क्या बताएंगे, जोना पेड्यूसिला बताएंगे। क्या बताएंगे, जोना पेड्यूसिला बताएंगे। ये क्या होता है, सबसे हार्डेस्ट लेयर होता है, ठीक है। इसी लेयर को स्पर्म जो होता है वो पेनिट्रेट करके एग के अंदर इंटर करता और अपना जो भी गैमीट न्यूक्लियस है उसके साथ क्या करता है, फ्यूज करता है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। ये इस किसकी बात की कर रहे थे हम लोग, ओवम की बात कर। देखिए यहाँ पे बहुत सारे मिलियंस ऑफ स्पर्म्स एग के पास पहुंचते हैं। एग क्या है, सिंगल, एक सिंगल है, हाँ, एक मतलब एक नंबर में है, एक ही एग प्रेजेंट है, एक ही एग का फॉर्मेशन हुआ है, लेकिन जो भी स्पर्म्स आए हैं वो क्या होता है, मिलियंस ऑफ स्पर्म होता है। हम लोग बात किए थे कि अगर एक इंसेमिनेशन मतलब फर्स्ट इंसेमिनेशन हुआ, इंसेमिनेशन मतलब जो भी मेल गैमिट है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक के अंदर डिपॉजिट किया जाता है, यानी कि स्पर्म का डिपोजिशन होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में, उसी को इंसेमिनेशन के नाम से जानते हैं। अगर एक फर्स्ट टाइम इजैकुलेशन हो रहा है उसमें five to twenty five M L तक का स्पर्म डिपॉजिट होता है, ठीक है, एक नॉर्मल सा एवरेज है। और इस आ, इतना क्वांटिटी में कम से कम बिलियंस ऑफ स्पर्म इसके अंदर रहते हैं, ठीक है। और वो सारे पहुंचते हैं एक के पास, ठीक, एक के पास पहुंचेंगे। अब उस उस मतलब एक रेस होता है, उस रेस में सबसे पहले आके एक के पास पहुंच गया, एक के पास पहुंचने तक का ही नहीं, ये लेयर को पेनिट्रेट करके ये इंटर कर गया। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे एक छोटा सा हम क्लू बता रहे हैं कि सपोज करो ये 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 ये, ठीक। अब यहाँ पे कोई स्पर्म आके इसको पेनिट्रेट कर लिया, पेनिट्रेट कर लिया, यानी कि ये जो स्पर्म है यही स्पर्म क्या करेगा, एग के अंदर इंटर करेगा, बाकी जितने स्पर्म हैं यहीं पे क्या हो गए, डिजनरेट हो जाएंगे, ठीक है। ये एग के साथ क्या हो जाएगा, फ्यूज हो जाएगा, मतलब दोनों आपस में अपना गैमेट को फ्यूजन कर लेंगे, यानी कि फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। ये नॉर्मल सा है। अगर ऊगोनिया देखना है, ऊगोनिया है, माइटोसिस, ठीक है, डिफ्रेंसिएशन होगा, प्राइमरी oocyte का फॉर्मेशन होगा, यानी कि फर्स्ट मियोटिक डिवीजन होता है, फिर क्या होता है सेकेंडरी oocyte का फॉर्मेशन होगा और ओवा का, ओवम का फॉर्मेशन होगा। मतलब ये स्लाइड में ये बता रहा है कि ओवा का ओवम का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है, ठीक है, ओवम का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है या फिर ओवा का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। तो सबसे पहले उगोनिया होगा, ठीक है, उगोनिया में माइटोसिस डिफ्रेंसिएशन होगा, डिफ्रेंसिएशन होने के बाद प्राइमरी oocytes के फॉर्मेशन होंगे, प्राइमरी oocytes क्या होगा, उसमें माइटोटिक डिवीजन हो जाएंगे, पहला माइटोटिक डिवीजन। फिर क्या होगा, इसमें सेकेंडरी oocyte का फॉर्मेशन होगा और सेकेंडरी oocyte होने के बाद क्या हो जाएगा, ओवम का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। ये स्लाइड भी हम लोग कवर कर चुके हैं। अब बात आती है मेंस्ट्रुएशन साइकिल। क्या बात आती है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल। ये एक ऐसी साइकिल होती है जो कि फीमेल के अंदर परफॉर्म होती है। किसके अंदर होती है, फीमेल के अंदर परफॉर्म होती है। अब ये होती कब है, तो आफ्टर जैसे प्यूबर्टी फीमेल हिट करती है, मतलब प्यूबर्टी स्टेज जैसे ही आता है तो ये साइकिल होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। अभी आप लोग को याद होगा कि अभी कुछ समय पहले अभी हम लोग बात कर रहे थे जब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, वहां पे एक पहला इनर साइड लेयर दिखा था जिसको हम लोग एंडोमेट्रियम के नाम से देख रहे थे। याद आ रहा है? फिगर याद आना चाहिए। देखिए फिगर, एक बार फिर फिगर दिखा देते हैं आप लोग को।
ये वाले, ये देखिए एंडोमेट्रियम, यही ना बता रहे थे एंडोमेट्रियम वाला लेयर। यही क्या होता है, डिजनरेट होके मतलब ब्रेक डाउन होके बॉडी से बाहर निकलने लगता है, ठीक है, उसी को मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। ये होता कब है, जब होगा कब कि अगर एग का फ्यूजन नहीं हुआ, किसका फ्यूजन नहीं हुआ, एग का फ्यूजन नहीं हुआ, मतलब क्या, जो भी एग ओवा बना है, ठीक है, वो ओवा क्या कर रहा है, वेट कर रहा है, एग वेट कर रहा है फेलोपियन ट्यूब में कि अगर स्पर्म आता है तो मैं उसके साथ फ्यूज हो जाऊंगा, ठीक है। अगर ये फ्यूजन नहीं हुआ, फ्यूजन नहीं हुआ तो ओवा क्या होता है, ये एक होता है वो धीरे धीरे प्रोसीड करके you, यूटेरस में आता है और वहाँ पे जो भी एंडोमेट्रियम लेयर था उसके साथ ये मिक्स होके क्या था, फ्यूज हो जाता है, ब्रेक डाउन हो जाता है, ठीक है, फ्यूज नहीं ब्रेक डाउन हो जाता है और बॉडी के साथ क्या होता है, बॉडी के बाहर रिलीज हो जाता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, कुछ ब्लड निकलता है और साथ ही साथ एंडोमेट्रियम के जो भी टिश्यूज होते हैं वो उसके साथ बाहर रिलीज आउट हो जाते हैं। इसी इसी प्रोसेस को मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। हम लोग डिफिनीशन भी लिखे हैं, the cycle of the events starting from the one menstruation till the next one is called menstruation cycle. मतलब क्या, जो भी आ, आ, जो भी ओवा था, जो कि अनफर्टिलाइज एग है, ठीक है, ओवा मतलब अनफर्टिलाइज एग, वो क्या होता है, बॉडी के बाहर रिलीज कर दिया जाए, ठीक है। जब बॉडी के बाहर रिलीज कर जाएगा तो एंडोमेट्रियम जो था वो ब्रेक डाउन होके बॉडी के बाहर आ गया और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको, मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। और ये कब होता है, तो आफ्टर एट प्यूबर्टी स्टेज, मतलब प्यूबर्टी जैसे हिट किया जो फीमेल है, हिट करने के बाद इसमें क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। जो पहला मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है फीमेल के अंदर, मतलब जो कोई फीमेल है, सपोज कोई प्यूबर्टी एज पे आ गया, ठीक है, आ जाने के बाद उसमें जो पहला मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है उसको हम लोग मीनार्च के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको, मीनार्च के नाम से जानते हैं। ये आप लोग अच्छे से याद करके रखेंगे कि जो कोई भी फीमेल लेडी है उसमें जो आफ्टर प्यूबर्टी जो भी पहला मेंस्ट्रुएशन साइकिल परफॉर्म हो रहा है उसको क्या बोलेंगे, मीनार्च के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको, मीनार्च के नाम से जानते हैं। तो अगर एग्जाम में पूछ लिया तो first cycle of menstruation after puberty in female, तो क्या बताएंगे, मीनार्च बताएंगे। क्या बताएंगे, मीनार्च बताएंगे। इसका ड्यूरेशन कितना होता है, मतलब ये कितने आ, कितने दिन पे ये प्रोसीड होता है, तो आ, एक मंथ में 28 या 29 डेज पे ये हो जाता है। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है कम से कम पाँच, तीन से दो से तीन से पाँच दिन तक इसको देखा गया है, ठीक है, नॉर्मल अगर बात की जाए, ठीक। तो ये था मेंस्ट्रुएशन साइकिल। मेंस्ट्रुएशन साइकिल में क्या याद करके रखें, the cycles of the events starting from the menstruation till the next one is called menstruation cycle, ठीक है। अगर बात की जाए ये कब होता है, तो एट प्यूबर्टी स्टेज पे ये होता है। और अगर फीमेल में पहला देख पहला मेंस्ट्रुएशन साइकिल हुआ है उसको हम बोलते हैं क्या, मीनार्च के नाम से जानते हैं, ठीक। क्या बोलते हैं इसको, मीनार्च के नाम से जानते हैं। फिर इसमें कितने दिनों तक, मतलब कितने एवरेज पे देखा गया होता है, ये 28 टू 29 डेज का होता है। और ये इसमें जो होता है यहाँ पे अगर इंक्लूड कर दें तो 3 टू 5 डेज तक ये साइकिल चलते हैं, कितने दिन तक? थ्री टू फाइव डेज तक ये साइकिल चलते हैं, ठीक है। अब इसी में एक टर्म आता है जिसको हम लोग बोलते हैं मीनो, मेनोफेज। क्या बोलते हैं इसको? मीनोफेज के नाम से जानते हैं। जब कोई फीमेल लेडी है या फीमेल वुमन है, जब उनका एज 50 तक पहुंच जाता है या 50 हिट की या 50 अबव 50 में, तो उनका, उनका क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन साइकिल ओवा का फॉर्मेशन स्टॉप हो जाता है, मतलब एक बनना स्टॉप हो जाता है, ठीक है। अब जैसे एक बनना स्टॉप हो गया तो क्या सोच के बताइए, बॉडी के बाद कुछ भी जब ओवा बन ही नहीं रहा है तो क्या बॉडी के बाहर रिलीज होगा? नहीं होगा। जब ये मेंस्ट्रुएशन साइकिल स्टॉप हो जाता है, यानी कि एक सिंपल वर्ड में कहें कि ओवा का फॉर्मेशन होना बंद हो गया, ठीक है, ओवा का फॉर्मेशन हो नहीं रहा है, कब नहीं हो रहा है? आफ्टर फिफ्टी ईयर, 50 ईयर के जस्ट बाद, तो उसको उस, उस कंडीशन या उस, उसको हम लोग बोलते हैं मीनोफेज के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको? मीनोफेज के नाम से जानते हैं, यानी कि the cycle which stops after the age of 50 in woman, हाँ, जो भी मेंस्ट्रुएशन साइकिल चल रहा अब वुमन के अंदर नहीं हो रहा, उसको हम लोग मीनोफेज के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको? मीनोफेज के नाम से जानते हैं। तो ये बात आप लोग याद करके एकदम ध्यान से रखेंगे कि मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता कहाँ है, क्या है और किसके अंदर ये परफॉर्म होता है और ये कब होता है। कब होता है तो इन द सेंस कब बताएंगे, आफ्टर प्यूबर्टी फीमेल के अंदर, ठीक है। और ये क्या होता है, जो भी अनफर्टिलाइज्ड एग है, ठीक है, वो क्या होगा, बॉडी के बाहर रिलीज हो गया, उसी को हम लोग मेंस्ट्रुएशन साइकिल के नाम से जानते हैं। और ये कितने दिनों तक देखा गया, थ्री टू फाइव डे तक देखा गया। और ये कब, मतलब 28 टू 29 डेज पे ये क्या होता है, साइकिल चलते रहता है, ठीक। अगर किसी लेडी के अंदर क्या हो गया, मेंस्ट्रुएशन साइकिल परफॉर्म नहीं हो रहे हैं, स्टॉप हो गया, तो उसको हम लोग मीनोफेज के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इसको? मीनोफेज के नाम से जानते हैं। अब क्या हुआ, ओवा का फॉर्मेशन हो गया था, ठीक है, ओवा जो भी एक था इनफंडिबल फिलोपियन ट्यूब में आया, इंटर किया और आ गया इस्थमस एम्प्यूला जंक्शन में, ठीक है। वहां पे आने के बाद क्या, इधर से जो भी मेल गैमेट था यानी कि स्पर्म था, वहां पे पहुंचा, जंक्शन पे पहुंचा, इस्थमस वाले वाले पार्ट पे, फेलोपियन ट्यूब पे, और वहां पे क्या हुआ, आके वो फ्यूज कर गया, मतलब दोनों गैमेट आपस में फ्यूज कर गए। इसी प्रोसेस को हम लोग फर्टिलाइजेशन के नाम से जानते हैं। ये बहुत बार हम लोग रिवाइज कर चुके हैं कि फर्टिलाइजेशन होता क्या है, कि जो भी मेल गैमेट है और फीमेल गैमेट आपस में फ्यूज कर गया है, उसी को हम लोग फर्टिलाइजेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये होता कहाँ है, तो बताएंगे कि कहाँ होता है, फीमेल के अंदर, फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में होता है, फिलोपियन ट्यूब वाले हिस्से में। कहाँ होता है, फिलोपियन ट्यूब वाले हिस्से में ये होता है। अब फ्यूजन होने के बाद ये क्या करता है, जाइगोट का फॉर्मेशन करता है, मतलब दो गैमेट था आपस में फ्यूज किया और क्या बनाया, जाइगोट का फॉर्मेशन करेगा। जाइगोट का फॉर्मेशन करने के बाद इसमें क्या होता है, क्लीवेज होने लगता है, मतलब क्लीवेज का इन द सेंस मतलब जो सेल होता है ना वो डिवाइड होने स्टार्ट हो जाते हैं। अब जो ये जाइगोट था, ये जाइगोट है, अब यहाँ पे क्या होता है, इसका क्लीवेज होना स्टार्ट हो गया। क्लीवेज इन द सेंस ये कोई सेल है, इसमें दो, मतलब दो सेल बन गया, दो से क्या हुआ, चार सेल बन गए, चार सेल बन गया, चार से ये आठ सेल बन गया, आठ से सोलह सेल बन गया। तो जैसे इस चार सेल के बाद ये सोलह सेल बनते हैं, फिर क्या आता है, आ जाता है मोरुला स्टेज आ जाता है। क्या जाता है, मोरुला स्टेज आ जाता है, ठीक है। मोरुला स्टेज आने के बाद क्या आता है, ब्लास्टोसिस्ट आ जाता है। क्या आ जाता है, ब्लास्टोसिस्ट आ जाता है। ब्लास्टोसिस्ट के बाद क्या होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है। इन द केस अगर देखा जाए मोरुला जैसे ही होता है, यानी कि सोलह स्टेज, सोलह सेल के बाद जो भी स्टेज आता है मोरुला स्टेज, ये जो भी आ, जो आ, फीटस तैयार हो रहा है, ठीक है, मदर के अंदर जो फीटस रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में फीटस तैयार हो रहा है, ये क्या होता है, इम्प्लांट हो जाता है। क्या हो जाता है, इम्प्लांट हो जाता है और ये यूटेरस में आके इम्प्लांटेड हो जाता है, ठीक है, इम्प्लांट हो जाता है और वहीं पे क्या होता है, ब्लास्टो ब्लास्टोसिस्ट होता है। ब्लास्टोसिस्ट के बाद एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है। यहाँ तक बात क्लियर हुई। यानी कि इस स्लाइड में हम लोग देखें कि एम्ब्रियो का डेवलपमेंट कैसे हुआ है। तो जो भी स्पर्म है और एग है, मेल दोनों गैमीट है, आपस में दोनों फ्यूज किए हैं, जायगोट का फॉर्मेशन किए हैं। जायगोट का फॉर्मेशन के बाद करने के बाद क्या होगा, इसमें क्लीवेज होना स्टार्ट हो जाता है। क्लीवेज इन द सेंस दो सेल का होगा, फिर चार सेल का होगा, चार से आठ सेल, आठ से सोलह सेल, ठीक है। सोलह सेल होने के बाद ये क्या हो जाता है, मोरुला स्टेज में आ जाता है। मोरुला स्टेज से ब्लास्टुला स्टेज में आ जाता है, फिर क्या होता है, एम्ब्रियो। तो ये पाथवे आप लोग को याद होना चाहिए कि जायगोट के बाद क्या बनता है, तो क्लीवेज बताएंगे, दो से चार, दो सेल से चार सेल, चार, तो क्लीवेज के बाद क्या होता है, मोरुला होता है। मोरुला के बाद क्या होता है, ब्लास्टुला होता है। ब्लास्टुला के बाद क्या होता है, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। ये सीक्वेंस आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। एग्जाम में पूछ देता है कि जायगोट है, फिल इन द डेक्स, मतलब फिल इन द ब्लैंक्स क्या, मोरुला, तो वहां पे क्या इंडेक्स करेंगे, क्लीवेज। या फिर बोल दिया कि ब्लास्टोसिस्ट के बाद क्या बनता है, तो बताएंगे क्या, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। या फिर मोरुला के बाद क्या बनता है, ब्लास्टोसिस्ट बनता है। या फिर ब्लास्टोसिस्ट से पहले क्या बनता है, तो मोरुला। ये सीक्वेंस आप लोग को अच्छे से याद करके रखना है, ठीक है। चलिए अब आता है some features of embryonic development. कुछ फीचर्स हमको देखना है। कुछ फीचर्स मतलब कि जो भी एम्ब्रियो बन रहे हैं, ठीक है, एम्ब्रियो बन गया ना, क्लीवेज के बाद मोरुला, मोरुला का ब्लास्टुला, ब्लास्टुला के बाद एम्ब्रियो, तो उसमें क्या क्या फीचर्स देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो पहला फीचर दिखता है, मतलब क्या चीज देखने को मिला, the human pregnancy start at the ninth month, ठीक है। ह्यूमन के अंदर अगर प्रेगनेंसी देखा जाए, ये कब कितने दिनों के लिए होता है, नाइन्थ मंथ के होता है, ठीक है। हर ऑर्गेनिज्म में, मतलब एलिफेंट में कुछ और टाइम होता है ड्यूरेशन, वेल में देखा, बफेलो में देखा जाए, काउ में देखा जाए, गोट में देखा, तो जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म फीमेल है तो उसमें अलग अलग टाइम ड्यूरेशन देखने को मिलता है, ठीक है। अगर हम ह्यूमन, हम लोग स्पेशली ह्यूमन की बात कर रहे हैं, तो ह्यूमन में कितने दिनों तक देखने को मिलता है, एट लास्ट नाइन्थ मंथ तक देखने को मिलता है। कितने मंथ तक, नाइन्थ मंथ तक में देखने को मिलता है। पहला मंथ जो होता है उसमें क्या होता है, एम्ब्रियो का हार्ट का फॉर्मेशन होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार लगा के नोट कीजिए कि क्या, कि जो पहला मंथ है, फर्स्ट मंथ है, इसमें क्या चीज़ का फॉर्मेशन होता है, तो बताएंगे क्या, इसमें एम्ब्रियो का हार्ट का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है, एम्ब्रियो के हार्ट का फॉर्मेशन होता है। अगर हम बात करें सेकेंड मंथ में क्या होता है, तो फीटस का लिम्फ एंड डिजिट, डिजिट्स के फॉर्मेशन, लिम्स एंड डिजिट मतलब क्या, ये उंगलियां का, ये इसका, इसका फिंगर्स का फॉर्मेशन होने लगता है, डिजिट ये वाला डिजिट, ठीक है। तो फर्स्ट मंथ में क्या होगा, एम्ब्रियो का हार्ट का फॉर्मेशन होगा। सेकंड मंथ में क्या होगा, फीटस का जो भी क्या लिम्स एंड डिजिट्स है उसका फॉर्मेशन होने लगेगा। फिर क्या होता है, ट्वेल्थ वीक जब आती है, ट्वेल्थ वीक मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर, क्या बोलते हैं इसको, फर्स्ट ट्राइमेस्टर। इसमें क्या होता है, मेजर ऑर्गन सिस्टम बन जा, बन चुके रहते हैं, मतलब बहुत सारे ऑर्गन्स जो भी बॉडी के ऑर्गन्स हैं, जैसे हार्ट, हार्ट तो पहले ही बन चुका है, डाइजेस्टिव सिस्टम, फिर किडनी, लंग्स, ये सब बन के तैयार, ऑलमोस्ट बन के तैयार हो गए रहते हैं। कब होते हो गए रहते हैं, तो ट्वेल्थ मंथ के जब ड्यूरेशन हो जाता है, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर हो जाता है, या, या फिर एग्जाम में पूछ ले first trimester means in human, तो क्या बताएंगे, कब का टाइम है, ये ट्वेल्थ वीक का है। कब का है, ट्वेल्थ वीक का है, ठीक है। अगर फाइव मंथ में पूछे कि क्या चीज होता है, तो first movement of foetus and appearance of hair on the hand, मतलब फिफ्थ मंथ हो गया गेस्टेशन पीरियड, ठीक है, फिफ्थ मंथ हो गया, तो जो भी फीटस है उसमें मूवमेंट होना स्टार्ट हो जाता है। क्या होता है, मूवमेंट होना स्टार्ट हो जाता है, और उसके बॉडी पे क्या होता है, हेयर का फॉर्मेशन हो जाता है, या फिर उसके हाथ पे क्या होता है, ये बाल का फॉर्मेशन होना स्टार्ट हो जाता है, और छोटे छोटे बाल भी निकलने लगते हैं। यानी कि हेयर का फॉर्मेशन कब होता है फीटस में, तो in the month of fifth month. क्या होता है, फिफ्थ मंथ में क्या होता है, हेयर का फॉर्मेशन हो जाता है, और साथ ही साथ क्या होता है, फीटस में मूवमेंट भी देखने को स्टार्ट हो जाता है। मतलब जो भी बच्चा होगा वो चल, मतलब अब ऐसा नहीं कि दौड़ने वाला, मदर के पेट में चलना स्टार्ट कर देता है, ठीक। फिर आता है 24 वीक्स। कब आता है, 24 वीक्स आता है, यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर आता है। इसमें क्या होता है, जो भी आईलिड्स होते हैं, हेयर आईलिड्स, यानी कि ये जो प्लक होते हैं, ये बन के, इस पे बाल, ये सब बन के तैयार हो जाते हैं, ठीक है। और कुछ उसके बाद ऐसा समय आता है कि बॉडी से बेबी का डिलीवरी होना, परफॉर्म होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये था कुछ एम्ब्रियोनिक फीचर जो कि आपको एकदम अच्छे से याद करके रखना है, जो कि क्या होता है, अगर ह्यूमन के केस में देखा जाए तो ये नाइन्थ मंथ का ड्यूरेशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। पहले मंथ में बात की जाए तो इसमें एम्ब्रियो का हार्ट का फॉर्मेशन होता है। सेकेंड मंथ में बात की जाए तो इसमें क्या होता है, लिम्स एंड डिजिट का फॉर्मेशन होता है फीटस के अंदर, ठीक है। अगर बात की जाए ट्वेल्थ वीक में, यानी कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर की बात की जाए तो इसमें बहुत सारे मेजर्स ऑर्गन बन के, इंपॉर्टेंट जितने भी ऑर्गन है बन के तैयार हो जाते हैं। और अगर हम फिफ्थ मंथ की बात की जाए तो इसमें क्या होता है, फीटस का मूवमेंट देखने को मिलता है, और साथ ही साथ इसमें जितने भी बॉडी पे उसके हेयर होते हैं वो डेवलप हो गए रहते हैं। अगर ट्वेल्थ ट्वेंटी फोर वीक्स की बात की जाए, यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर की बात की जाए तो इसके बॉडी में क्या होता है, आ, इसके बॉडी पे चारों तरफ हेयर बन जाते हैं, हेयर का फॉर्मेशन हो जाता है और आईलिड्स का भी फॉर्मेशन हो जाता है। ये, ये स्लाइड था एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, जिसको में से आपको एकदम अच्छे से याद करके रखना है कि फर्स्ट मंथ में क्या होता है, सेकंड मंथ में क्या होता है, ट्वेल्थ मंथ पे, ट्वेल्थ वीक पे क्या होता है, फाइव मंथ पे क्या होता है, ट्वेंटी फोर वीक पे क्या होता है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर किसको कहते हैं, तो ट्वेंटी, ट्वेल्व वीक्स को कहते हैं। सेकंड ट्राइमेस्टर कब होता है, तो ट्वेंटी फोर वीक्स जैसे ही होता है उसको सेकंड ट्राइमेस्टर के नाम से जानते हैं। फिर आगे हम लोग देखें, अब आती है, अब बात आता है पार्चुएशन का। किसका बात आता है, पार्चुएशन। अभी हम लोग बात किए हैं कि जो भी फीमेल के अंदर, ह्यूमन फीमेल के अंदर जो भी गेस्टेशन पीरियड होता है, किसका कौन सा पीरियड, गेस्टेशन पीरियड होता है, वो कितना होता है, नाइन्थ मंथ का होता है। ये आप लोग को अच्छे से याद करके रखना है कि फीमेल में जो भी गेस्टेशन पीरियड होता है वो कितने दिनों का होता है, नाइन्थ मंथ का होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, the process of delivery by the foetus. Parturition का मतलब क्या होता है कि बॉडी से बाहर जो भी बेबी की डिलीवरी की होता है उसी, उसी टर्म को हम लोग क्या नाम से जानते हैं, पार्चुएशन के नाम से जानते हैं। तो एग्जाम में पूछे कि अगर मैचिंग में पूछ दे या फिर, अ, वन लाइन में ही पूछ दे कि delivery of foetus is known as parturition, क्या बताएंगे, delivery of foetus is known as parturition. अगर फीमेल में गेस्टेशन पीरियड पूछा जाए तो क्या कितना बताएंगे, नाइन्थ मंथ का बताएंगे। कितना बताएंगे, नाइन्थ मंथ का बताएंगे। फिर एक टर्म आता है लैक्टेशन। क्या टर्म आता है, लैक्टेशन आता है। ये क्या होता है, मैं, जब, अ, बेबी का डिलीवरी हो जाता है, ठीक है, मतलब बॉडी से बाहर आ गई, मदर बॉडी से, अब जो मदर है उसके, अ, जो मैमली ग्लैंड है या ब्रेस्ट, उसमें क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, उसी को हम लोग लैक्टेशन के नाम से जानते हैं। यहाँ पे देख लिया जाए, the mammary glands undergo the differentiation during the pregnancy and start the producing the milk towards the end of the pregnancy by the process of lactation. जैसे ही, अ, जैसे क्या हुआ, बेबी का डिलीवरी हुआ और उसमें क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, उसी प्रोसेस को हम लोग लैक्टेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। The milk of production during the, uh, during the initial few days of the lactation is called colostrum. यानी कि जो भी पहला, अ, जैसे बेबी का डिलीवरी हुआ उसमें क्या होता है, मिल्क का प्रोडक्शन हुआ फीमेल में, ठीक है, और जो पहला जो मिल्क प्रोड्यूस होता है उसको हम लोग क्या किस नाम से जानते हैं, कोलोस्ट्रम के नाम से जानते हैं, जो कि एलोइस फ्लूइड के फॉर्म में होता है। कैसे होता है, व्हाइट के फॉर्म में नहीं रहेगा, एलोइस फ्लूइड में होगा, ठीक है, उसको हम लोग कोलोस्ट्रम के नाम से जानते हैं, जो कि क्या होता है, हाईली रेसिस्टेंस, इसमें क्या बहुत सारे एंटीबॉडी होते हैं, रेसिस्टेंस होता है उसके फ्यूटस के लिए, ठीक है। तो अब इस स्लाइड से आपको ये याद कर रखना है कि पार्चुएशन होता क्या है, डिलीवरी ऑफ फीटस, कोई क्या होता है हम लोग पार्चुएशन के नाम से जानते हैं। अगर बात की जाए लैक्टेशन की क्या होता है, तो मैं, अ, आफ्टर डिलीवरी जो भी मिल्क का फॉर्मेशन होता है, अ, अ, मैमली फीमेल के अंदर, उसको हम लैक्टेशन के नाम से जानते हैं, ठीक है। और इसमें जो फर्स्ट फॉर्म जो मिल्क होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोलोस्ट्रम को बोलते हैं, यानी कि ये समवॉट एलोइस फ्लूइड कलर का होता है, एलोइस कलर का होता है। कैसा होता है? एलोइस कलर का होता है। इसमें क्या होता है, सेवरल एंटीबॉडीज होते हैं। कैसे होते हैं? सेवरल एंटीबॉडीज होते हैं, ठीक है। ये क्या हम का, क्या करता है, सेवरल एंटीबॉडीज होने के बाद मतलब ये रेसिस्टेंस करता है न्यू बॉर्न बेबी को, मतलब कोई बाहर से डिजीज कॉज ना हो जाए, ठीक है, प्रोटेक्ट करने का काम करता है। इसलिए बोला जाता है कि क्या जो बच्चा है उसको माँ की दूध पिलाओ, माँ का दूध पिलाओ, बाहर का दूध नहीं। क्यों बोला जाता है? क्योंकि उसमें क्या होता है, बहुत सारे एंटीबॉडीज होते हैं। क्या होते हैं? एंटीबॉडीज होते हैं। जैसे क्या आईजीए होता है, आईजीएम होता है। क्या इसमें दो एंटीबॉडीज मेनली देखने को मिलता है, जो कि किसमें होता है, कोलोस्ट्रम में होता है, या फिर क्या क्या कि जो जो फीमेल का मदर का जो मिल्क होता है उसके अंदर ये प्रेजेंट होता है एंटीबॉडीज। कौन कौन से होते हैं दो एंटीबॉडीज, एकदम अच्छे से याद करके रखेंगे, कभी भूलना नहीं है। बताएंगे क्या, आईजीए और आईजीएम। क्या बताएंगे? आईजीए और आईजीएम, ये दो एंटीबॉडीज होते हैं जो किसमें प्रेजेंट होते हैं, कोलोस्ट्रम में प्रेजेंट होता है। कोलोस्ट्रम क्या होता है, तो ये एलोइस फ्लूइड होता है, ठीक है। तो ये था, ये था आज का आपका सेशन, ठीक है। आई होप आप लोगों को सेशन बहुत अच्छा लगा हो। और इसी के साथ हम लोग आज हम लोग ह्यूमन रिप्रोडक्शन का जो भी जितने जो लेसन था सारे टॉपिक को हम लोग क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। और आप लोग क्या करेंगे, इस सारे ह्यूमन रिप्रोडक्शन के जो भी पार्ट्स हम लोग पढ़े थे उसका अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा, साथ में आप लोग नोट्स भी बना लीजिएगा। और आप लोग को जो भी क्वेरी होगी, कोई भी क्वेश्चन होगी तो आप हम, हम लोग से पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you sir. Off कीजिए।